नवश्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग मेरा नाम है अंकुर आप देख रहे हैं बॉलिवूड स्वाइल जहां होती है बॉलिवूड की हर एक अपडेट बड़ी से चोटी से चोटी राइट अन टाइम सीधी बात नो बक्वास सो कुछ दूनों पहले ही मैंने आपको बताया था कि थेटर फिर से खुलने वाले हैं अनलोग की नई गाइडलाइन के तहर्त यानि की 15 अक्टोबर से थेटर खुल जाएंगे 50% के साथ लेकिन उसी के साथ सवाल यह आता है कि कुछ बहुत बड़ी रिलीजस थी जैसे कि अक् करेंगे लेकिन सवाल यह उडीता है यह बड़ी więc यह बड़े सितारे हैं तो बहुत कुछ इस बना हो सकता है या यह दिन ठर फर रहती हैं पर आती वह देखने वाली बात होगी क्योंकि जब इस तरीके की बड़ी फिल्म होती है तो प्रोड्यूसर जो होते हैं मीकर्स जो चाहते हैं कि इतना पैसा लगा है तो प्रॉफिट तो निकले कम से कम और थीटर से लेकिन आपको क्या लगता है कि अगर इस तरीके की बड़ी फिल्म जाती है जो कि मैंने आपको बदाया लक्ष्मी बॉंप हुई या फिर अपना पुछ दो प्राइड ऑफ इंडिया या आपका दे बिग बुल तो क्या आप इनको थीटर्स में ही देखना पसंद करेंगे या OTT पर भी देखके काम चला लेंगे आप मुझे कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा बागी इसके लावा रोईच शर्टी ने जैसे क्लियर्ली मना कर दिया था कि सूर्य वंशी जो है अक्षा कुमार जिसमें हीरो है उसको तो मैं OTT पर रेलीज करूंगा ही नहीं वो थीटर्स में ही आएगी जब भी थीटर्स नॉर्मली ओपन हो जाएंगे और सही भी बात है जितना मुझे लगता है कि सूर्य वंशी जैसी फिल्म मसाला फिल्म है वो OTT पर इतना मज़ा नहीं देपाएगी जितना थीटर में देगी उसका टच और फील ही थीटर वाला है तो मुझे लगता है कि रोई श्रेटी ने सही फैसला किया था अब देखना है कि यह जो तीन बड़ी फिल्म है इनके मेकर्स का डिसीजन लेते हैं क्या यह साइमेंटेनेसली रिलीज करेंगे यानि कि थीटर में भी और OTT पर एक सार क्योंकि OTT से भी कमिट्मेंट हो चुक झार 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 झार